स्वागत है एक न्यू वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, आगे की टॉपिक जो उसके लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए बिना आपको वक्त को वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं दोस्तों, हम लोग holistik Me अपने आईडी को कैसे रजिस्टर्ड करें उसके बारे में बात करने वाले हैं। और बहुत सारे लोगों की डिमांड थी रजिस्टर कैसे करें, रजिस्ट्रेशन कैसे करें, या फिर लोगों को रजिस्ट्रेशन करने में प्रॉब्लम हो रहा है तो वो कैसे करें, तो उनके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों आप लोग के सामने देख सकते हैं, जैसे लिंक आप लोग को किसी ने प्रोवाइड किया, उस लिंक के पे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आप लोगों के सामने खुल जाएगा। उससे पहले मैं कोई कुछ अपडेट दे देना चाहता हूँ। अगर आपने जैसे कि किसी का वाईफाई आप कनेक्ट कर रखे हैं तब रजिस्टर कर रहे हैं तो आपको बता देगा आपका फ़ोन जो है ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, आपकी डिवाइस जो है ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, एक फ़ोन में एक ही आईडी क्रिएट होता है। तो आप लोग को ये ध्यान रखना है, अपने डाटा को यूज करके रजिस्टर करना है। और बाकी बात, अगर आपने कि, अपने वाईफाई को किसी लो, दूसरे लोगों को दे रखे हैं, ठीक है, अगर वो आपके आपके वाईफाई के थ्रू उन्होंने क्या किया, अपने आईडी को रजिस्टर कर लिया, तब आप जब रजिस्टर करेंगे तो भी आपका रजिस्टर नहीं होगा। तो इस चीज़ों को ध्यान में रखें, ना अपने वाईफाई को किसी को दे, ना दूसरे के वाईफाई को किसी को ले, किसी का ले, जब आप रजिस्टर्ड करते हैं holistik में। तो इस चीज़ों को ध्यान रखें। और तो मैं उसके बाद आप लोग को बताता हूँ, जैसे कि लिंक पे क्लिक करते हैं, लिंक पे क्लिक करने के बाद इसमें देख सकते हैं your name का ऑप्शन है। आपके नाम मान लीजिए सूरज कुमार है या फिर जो भी नाम है वो आप इसमें नाम डाल दीजिए। नाम डालने के बाद देख सकते हैं कंट्री इंटरनेशनल प्लान हो चुकी है। लोग सोचते थे जो कि क्या जो है holistik ओनली इंडिया में ही चलेगा, नहीं, इंडिया ही नहीं, इंडिया से बाहर भी लोग पैसा कमाएंगे। एक चीज़ मैं बता देता हूँ, इंडिया से बाहर वाले लोगों के लिए डॉलर बेस में है, जैसे कि कोई डॉलर में लेना चाहता है, इंडिया के लोग भी ले सकते हैं और बाहर के लोग भी ले सकते हैं, लेकिन इंडिया के लोग ना ले, आईएनआर में ले, दूसरे देश के लोगों के आ, लेने दे डॉलर में, ठीक है। डॉलर में पेमेंट ले भी सकता है और दे भी सकता है, जो भी चीज़ें कर सकता है, कोई इशू नहीं है। डॉलर भी आप लोगों के सामने लाइव दिख जाएगी। उसके बाद हम लोग बात करते हैं यहाँ पे मोबाइल नंबर। तो मोबाइल नंबर आप लोग को सही से डालना है और अच्छे से डालना है और ध्यान से डालना है। इसमें आप फ़ोन नंबर को डाल देंगे। डालने के बाद देख सकते हैं your email, email ID डालना है, जो आपके ईमेल आईडी जैसे मान लीजिए Suraj Kumar one two three जो भी हो at the rate Gmail dot com कुछ भी होता है वो जीमेल आईडी डाल देना। जीमेल आईडी आप लोग को मालूम होगा जो कि जीमेल आईडी क्या होता है क्या नहीं होता है। अगर आप लोग कमेंट करते हैं जीमेल आईडी क्या होता है नहीं मालूम, तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। चलिए उसके साथ साथ हम लोग बात कर लेते हैं पासपोर्ट की। तो मैं पासपोर्ट के बारे में बता दूं दोस्तों, आप लोग पासपोर्ट प्रॉपर तरीका से बनाइएगा। जैसे कि one two three four five ऐसे डालते हैं, ये नॉर्मल पासपोर्ट होता है। अगर किसी ने पासपोर्ट आपकी जान ली, अगर उसने खोल लिया तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसी कारण आप अपने पासपोर्ट को सिक्योर बनाएँ। जैसे कि मैं सिंपल एक साइड में दे रहा हूँ, उस सिंपल के हिसाब से आप लोग पासपोर्ट को क्रिएट कर ले ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद I am agree term and condition जो भी है उनको फुलफिल करते हुए रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप लोग को अगर दिखा रहा है ऑलरेडी यूज्ड डिवाइस, तो आप लोग का कहीं ना कहीं कोई इशू है। जो इशू है वो आपकी, जैसे कि आपने किसी को रजिस्टर्ड किया है, आ, उसके वाईफाई का यूज़ किया है, या फिर आपके वाईफाई किसी ने यूज़ कर लिया, उसके थ्रू रजिस्टर कर लिया है, तो ये इशू आ सकता है। तो इसी कारण एक फ़ोन में एक ही आईडी करें, या फिर एक फ़ोन में एक ही आईडी क्रिएट करेंगे, दूसरा आईडी क्रिएट करेंगे तो भी ऐसा बता देगा। तो इस चीज़ों को सभी लोग ध्यान रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट आउट करके इस चीज़ों को आ, समझे और रजिस्टर करने में मुझे आशा है अब किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर अभी भी कोई किसी को दिक्कत होता है, हाँ एक चीज़ और, जब आप लोग रजिस्टर करते हैं, जब कंप्लीट प्रोसेस करते हैं, तो वहाँ पे एक आईडी का ऑप्शन, आईडी आ जाएगा, ठीक है, मतलब आपका यूज़र आईडी शो कर जाएगा। और पासवर्ड तो आपने जो क्रिएट किया वो होता ही है। तो यूज़र आईडी का और उसका दोनों का स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि स्क्रीनशॉट लेने से क्या होता है, सारी चीज़ें आपको कभी भी भूल गए, यूज़र आईडी कुछ भी भूल गए, तो आप लोग अपने स्क्रीनशॉट वाले फाइल में, इमेज वाले फाइल में जाके वहाँ से देख करके आप जो यूज़र आईडी सेलेक्ट करके डाल सकते हैं। या फिर आप जो कस्टमर सपोर्ट बहुत जल्दी आप लोग को लाइव होने वाला है, तो आपको आप अपना यूज़र आईडी सेंड करेंगे तो आपको पासवर्ड मिल जाएगा, या फिर आप अपना नंबर भी सेंड करेंगे तो भी आपको पासवर्ड मिल जाएगा। तो इस हिसाब से आप रजिस्टर करेंगे, कोई इशू नहीं होगी। अगर कोई भी इशू होती है तो आप लोग की सोल्यूशन हो जाएगी। छोटी मोटी इशू के लिए टेक्निकल टीम बैठी हुई है, वो सोल्यूशन करती रही है। धीरे धीरे और भी बहुत सारी चीज़ें हो रही है। मुझे आशा है आप लोगों को रजिस्टर करने में अब कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर कोई भी दिक्कत हो रहा है holistik में आप लोग लॉगिन या फिर कोई भी इशू हो रही है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। उस कमेंट बॉक्स में आपको जो भी प्रॉब्लम होगी उसकी सोल्यूशन करने के लिए हम एक नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे। तब तक के लिए आप लोग चैनल पर बने रहिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे न्यू टॉपिक में, तब तक चैनल पर टेक केयर, बाय बाय।